Hello my dear students, how are you all guys? I hope आप सभी सुपर और डुपर और बढ़िया हिट होंगे। तो चलिए थर्टी मिनट की इस क्लास के अंदर हम लोग कंप्लीट करते हैं सीरीज़ का वन शॉट रिवीजन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम लोग creation, indexing, slicing, modification, renaming, drop, sorting, comparison, filtering, fetching values, attributes, head, tail, vector operation, arithmetic operation और फिल वैल्यूज़, इन सारी चीज़ों को थर्टी मिनट्स के अंदर अंदर देखने वाले हैं। तो ये सारी चीज़ें डिटेल में हो रखी हैं, हम लोग वन शॉट रिवीजन करेंगे थर्टी मिनट के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले पैनल डेटा सिस्टम की बात करते हैं, क्योंकि ये PANDAS की फुल फॉर्म है, ठीक है। अब ऐसी बात है कि ये है हमारी जो एक लाइब्रेरी है डेटा को एनालाइज करने के लिए, ठीक है। डिटेल में मैं पहले ही बता दूं, डिटेल में इसके कोर्स ऑलरेडी हो चुका है इसी चैनल पर, आप उसको चेकआउट कर सकते हो। हम लोग रिवाइज़ कर रहे हैं कि आपका परसों चौथे एग्ज़ाम है, तो वो सारी चीज़ें आपको कैसे रिवाइज़ कराई जाए, ठीक है। तो ये क्या है, पैनल डेटा सिस्टम है। आ, ये हमारी डेटा के ऊपर आप कह लीजिए डेटा को एनालाइज करने के लिए एक हमारी लाइब्रेरी है, ठीक है, जिसका नाम हमने PANDAS रखा है। तो PANDAS की मैंने कहा कि फुल फॉर्म क्या है, पैनल डेटा सिस्टम। इसको जो बनाने वाले शख्स हैं उनका नाम है वेस मैकेनी। इन्होंने दो हज़ार आठ के अंदर इस पैनल डेटा सिस्टम, इसकी एक तरीके से शुरुआत कह लो, इस लाइब्रेरी को बनाया था इन्होंने, ठीक है। तो ये पैनल डेटा सिस्टम PANDAS का एक ओवरव्यू हो गया। सो बेसिकली अगर हम इसकी बात करें तो ये डेटा को एनालाइज करने के लिए जो है यूज़ में आता है, ठीक है, panel data system. So high level data manipulation tool है, use for data analysing. It is very important, it is very easy to import and export data using panel data system pandas library, which has a very rich set of functions. कहने का मतलब है कि इसमें काफ़ी सारे फंक्शंस आपको प्रोवाइडेड हैं जिसके थ्रू आप डेटा के ऊपर काम है जो इजीली कर सकते हो, ठीक है। सो डेटा के ऊपर ही इसका जो काम है वो होगा, तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट करना बड़ा ही ईजी हो जाता है। अब हम थोड़ा सा आगे चलेंगे और बात करेंगे इसके अंदर सीरीज, डेटा फ्रेम और पैनल। लेकिन हमारे सिलेबस में सीरीज़ है और डेटा फ्रेम है, और आज की कक्षा में हम लोग सीरीज़ के बारे में डिस्कशन है जो बेसिकली करने वाले हैं। सीरीज़ की अगर मैं एक रिवीजन की बात करूं तो सीरीज़ हमारी क्या होती है, वन डायमेंशनल होती है। जो डेटा फ्रेम है वो टू डायमेंशनल होता है। सीरीज़ हमारी होमोजीनियस, यानी कि इसमें एक ही प्रकार का डेटा है जो आएगा। जैसे अगर नेम डाला है तो हम नेम ही डालते रहेंगे, ऐसा नहीं कि इसमें मैं मार्क्स या सिटी भी डाल दूंगी, ठीक है। अब इसमें एक ही टाइप का डेटा है जो आपके पास में बेसिकली आएगा। जैसे अगर एज है तो मैं इसमें सिटी नहीं डाल सकती, मैं इसमें मार्क्स नहीं, मैं एज ही टाइप का डेटा है जो इसमें डालूंगी। साइज़ इसका इम्यूटेबल होता है, मतलब एक बार अगर आपने इसका साइज़ डिक्लेयर कर दिया उसके बाद में हम इसका साइज़ चेंज नहीं कर सकते हैं। वैल्यूज़ ऑफ डेटा क्या होगी, म्यूटेबल हो जाएगी।
अगर डेटा फ्रेम की बात करेंगे तो हेट्रोजीनियस है डेटा, साइज इसका म्यूटेबल है, डेटा भी इसके अंदर जो है वो भी म्यूटेबल है। तो मतलब ये हमारा टू डायमेंशनल है और इसके अंदर अगर हम बात करें साइज़ की या वैल्यूज़ की, वो सारी भी क्या है हमारी म्यूटेबल होंगे। हेट्रोजीनियस है यानी कि अलग अलग प्रकार का डेटा आ सकता है, यानी कि रोज़ और कॉलम्स की फॉर्म में होगा। हम सबसे पहले इंपोर्ट pandas पीडी लिख रहे होंगे एंड इसमें एक तरफ क्या होते हैं इंडेक्सेस, दूसरी तरफ क्या होते हैं उसका डेटा होता है। ठीक है, तो इसको हम इस इस तरीके से इस प्रकार से क्रिएट करते हैं। तो अब सबसे पहले हम लोग क्रिएशन की तरफ दौड़ते हैं। तो हम अपनी सीरीज़ को कैसे कैसे किस किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले इंपोर्ट pandas as P D लिख रहे होंगे। अब हम यहाँ पर अपनी सीरीज़ के लिए एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे। सीरीज़ हमने लिखा है। अब मैं क्या करती हूँ, प्रिंट और सीरीज़। तो अगर मैं इसको रन करती हूँ तो ये मुझे क्या दिखाई देगा, यहाँ पर एक खाली सीरीज़ हमने किस प्रकार से यूं इस प्रकार से क्रिएट कर ली। ठीक है, इसका जो डेटा टाइप आएगा that will be float. अब मैं इसके अंदर डालूंगी वैल्यूज़। तो अगर मैंने एक लिस्ट को डाला इसके अंदर, ठीक है, तो मैंने इसमें लिस्ट डाली which is coming k, ओहो which is coming k. So like how I will be able to create a, a, a series through किसके थ्रू, लिस्ट के थ्रू, राइट। अब मैं अगर इसमें एक ट्यूपल कर देती हूँ इसको, तो ये एक ट्यूपल से मेरी सीरीज़ क्रिएट हो जाएगी। ठीक है, तो ये इस तरीके से आपकी सीरीज़ क्रिएट हो रही है। और अगर मैंने यहाँ पर कोई एक स्ट्रिंग दे दी तो स्ट्रिंग से। अब अगर मैं इसके अंदर एक डिक्शनरी दे दूँ, क्योंकि डिक्शनरी में हमारे पास में कीज़ और वैल्यूज़ दोनों होती हैं, तो अगर मैंने डिक्शनरी दे दी तो ये डिक्शनरी की कीज़ को एज ए इंडेक्स रखेगा और वैल्यूज़ को वैल्यूज़ के तौर पर है जो रखेगा। ठीक है, तो इस तरीके से हमारे पास में आएंगी चीज़ें। तो अगर मान लीजिए यहाँ ट्यूपल होता या फिर लिस्ट ही हो रही होती तो क्या हो रहा होता कि अगर मुझे इंडेक्सेस चेंज करने हैं तो मैं इंडेक्स रख रही होती और यहाँ पर अपनी मर्ज़ी से इंडेक्सेस डाल रही होती। ठीक है, तो ये मैंने लेबलिंग इसको जानबूझ कर के अपनी मर्ज़ी से लेबलिंग है जो दे दी, तो इस तरीके से क्रिएट हो गई हमारी सीरीज़। अब यहाँ पर वो अलग बात है कि आप स्केलर वैल्यू से भी क्रिएट करना चाहें, जैसे मैंने एक सिंगल वैल्यू दे दी नाइन्टी, तो अब उससे क्या हो जाएगा, आपकी अलग अलग प्रकार से आपकी सीरीज़ इस तरीके से सेम सिंगल वैल्यू है जो सब पर आ जाएगी। आप इसमें ऐसा भी कर सकते थे, जैसे मैंने आ, कोई एक, एक एक्सप्रेशन लिख दिया, मल्टीप्लाई कर दिया, तो इस तरीके से हमारी वैल्यूज़ आ रही होगी। ठीक है, अब इसमें क्या है, देखो चार वैल्यूज़ हैं, तो मैंने रेंज दे दिया ज़ीरो से लेकर के पाँच तक, ज़ीरो से चार तक देना चाहिए था।
ठीक है, क्योंकि आपके पास में चार इंडेक्सेस हैं। तो इस तरीके से आपके पास ये बन गया, ठीक है। अब इसमें आप इंडेक्सेस के टाइम पर भी रेंज खैर दे ही सकते थे, तो मैंने रेंज दे दिया ज़ीरो से लेकर के चार। तो इस तरीके से हमारी एक सीरीज़ क्रिएट हो जाएगी। अब इसमें देखो इसके एक्चुअल इंडेक्सेस और इसकी वैल्यूज़ दोनों सेम है, तो वैल्यू से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वैल्यू कुछ भी है जो आपकी हो सकती है, बट हमेशा जो वैल्यूज़ आएंगी वो सेम टाइप की होंगी, ठीक है। कि क्या होंगी, सेम टाइप की वैल्यू है जो आपके पास में हो रही होंगी। ये चीज़ बस हमें ध्यान रखनी है, ठीक है। अब सेम टाइप से ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है, जैसे कि मैंने इसमें आ, एक इंडेक्स, एक इंटीजर दे दिया और एक दे दिया क्या स्ट्रिंग है ना, सॉरी एक इंटीजर और एक स्ट्रिंग खैर दे दिया, तो इसमें ये ऑब्जेक्ट ले लेगा, मतलब देखेगा ये सबको एक ही अंक से, ठीक है। तो इसीलिए इसको हमने होमोजीनियस है जो बोला है। तो ये इसका क्रिएशन वाला पोर्शन हो गया हमारा। अब इंडेक्सिंग की बात होती तो इंडेक्सिंग में खैर हमने चलते फिरते कर ही लिए इसके अंदर, तो इसमें ये पोर्शन है that is coming for indexing, ठीक है। और अगर हम इसके पोर्शन की बात करेंगे इंडेक्सिंग के, एक सेकेंड, तो अब देखिए अगर मैंने इसमें लेबलिंग दे दी, अपनी मर्जी से इंडेक्स दे दिए, तो अगर मैं इसमें से वैल्यूज़ को फैच करना चाहूँगी, जैसे मैंने ए को फैच किया तो मेरे पास में ए तीन आकर आ गया, ठीक है। और अगर मैं इसके अंदर से मान लो मैं ज़ीरो देती हूँ तो भी ये मुझे सेम आंसर, मतलब इसको एक्चुअल इंडेक्स से भी फैच कर सकते हैं और इससे भी कर सकते हैं जो आपने लेबलिंग कर रखी है, ठीक है। तो ये वाली बात हुई। अब इसमें स्लाइसिंग का जो केस है वो आपको ध्यान रखना होगा। जैसे मैंने ज़ीरो से तीन किया तो आपको पता है कि ज़ीरो वन टू तीन इंक्लूड नहीं होगा, तो जैसे अपने बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए इसमें और वैल्यूज़ को डाल देते हैं, ठीक है। ओके, सो मेरे पास में कितनी हुई वैल्यूज़, अब मुझे खुद को नहीं ध्यान हमने कितनी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। तो अपनी आठ ले लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो अपने ज़ीरो से तीन तक, तो इसमें तीन इंक्लूड नहीं हुआ होगा। तो आपके पास में देखो ज़ीरो वन और टू, ठीक है, ऐसे वैल्यूज़ आपके पास फैच होकर के आ गए। अगर मैंने इसमें दो दिया होता, ज़ीरो और वन आपके पास में आ रहा होता, ठीक है। स्लाइसिंग का केस तो आपको पता है, बट इसमें एक और चीज़ ध्यान दे देना, अगर मैंने मान लो यहाँ पर ए दे दिया, ओ दे दिया, तो अब ओ इंक्लूड होगा, ठीक है। लेबलिंग के केस में आपका ओ इंक्लूड होगा, जब आपने एक्चुअल जो इसके इंडेक्सेस की बजाय आपने लेबल वाले दे रखे हैं, ठीक है, तो तब आपका ये इंक्लूड हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका आंसर है जो इसमें ये दे रहा होगा, ठीक है, स्लाइसिंग के केस में। तो स्लाइसिंग कहाँ से कहाँ को, राइट। तो लास्ट वाला याद रखिए, मेक श्योर यहाँ पर ये चीज़ कर लीजिए अभी कि जब आपके एक्चुअल इंडेक्स है तो उसमें लास्ट वाला इंक्लूड नहीं होता है, लेकिन जब आपने लेबलिंग दे रखी होती है तब वो इंक्लूड कर लेता है, ठीक है। बाकी वो बात आपकी अलग है कि अगर आप इसमें दो दे दो तो आपने कुछ इस तरीके से दिया, तो अब आपके पास में एक छोड़ करके एक आपका आ जाएगा, ठीक है, तो इसमें आएगा तीन, फिर आएगा आपके पास में सात, और इस तरीके से आपकी वैल्यूज़ कुछ आ रही होंगे। ठीक है, हाँ वो भी बात एक अलग है कि अगर आप इसमें उल्टा इसको प्रिंट कराना चाहें, है ना, तो हम अपनी इस रिवर्स कराना चाहें अपनी सीरीज़ को प्रिंट, ये फ्लक्चुएशन हो रहा है क्या, मतलब इसमें रुक रुक के चल रही है क्या? ठीक है, आपकी आपकी सीरीज़ यहाँ पर कुछ इस कदर इस प्रकार से प्रिंट होकर के आपको मिल गई। ठीक है, तो ये आपकी सीरीज़ उल्टी आपको डिस्प्ले हो गई। अभी मैंने रीस्टार्ट किया है सिस्टम में भी हो सकता है अभी कोई दिक्कत ना आए हमें। हाँ, तो हम क्या बात कर रहे थे यहाँ पर, आ, हमारी सीरीज़ को उल्टा कर दिया हमने। ठीक है, okay, super duper cool. Okay, तो अभी हम नेक्स्ट चीज़ पर बात करते हैं मॉडिफिकेशन के ऊपर। मॉडिफिकेशन बोले तो क्या है मॉडिफिकेशन, सोचो जब तक हम ये मिटा रहे हैं, मतलब चेंज करने का ना। Okay, <clears throat> so it is A, तो हमने क्या कर दिया नाइन्टी। ओके, सो मैंने इसके अंदर नाइन्टी डाल दिया है। uh, जी हाँ, इसने मॉडिफिकेशन कर लिया है बोले तो नब्बे। ठीक है, अगर मैं इसमें स्लाइस करके करना चाहूँ तो मैंने कहा ए से पी तक हमारे पास नाइन्टी आ जाए, तो जी हाँ बिल्कुल ये सभी जगह नाइन्टी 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 पहुँचा दिया। और अगर आपने अलग अलग इंडिविजुअल वैल्यू देनी है तो आप कुछ इस कदर तीनों वैल्यूज़ को दे सकते थे। तो that is modification, याद रह जाएगी चीज़। जी हाँ, आगे बढ़ते हुए यहाँ पर रीनेम करते हैं हमारी सीरीज़ के अंदर। तो देखिए सीरीज़ को रीनेम करने के लिए आपको यहाँ पर नेम का यूज़ करना पड़ेगा। आ, तो हमारी सीरीज़ को हमने कुछ नब्बे नाम दे दिया है यहाँ पर। ठीक है, तो ये हमारी सीरीज़ का एक नामकरण हो गया। आ, बाकी इसमें ये भी हो सकता है क्या आ, कि मैं इसमें आ, इसके इंडेक्सेस को अगर रीनेम करना चाहूँ तो, है ना, तो यहाँ पर मैं इसमें इंडेक्स डाल दूँगी। ठीक है, तो वही चीज़ होगी, मतलब यहीं कॉपी पेस्ट यहाँ पर उठा करके इसको डाल दो, तो ये भी आपने कर दिया है। ठीक है, बाकी इसमें कुछ बड़ी कोई तोप नहीं है। ड्रॉप का यूज़ देख लेते हैं। सो ड्रॉप का यूज़ हमने कुछ यहाँ पर किया है। ड्रॉप ड्रॉप बोले तो हमें ड्रॉप करना है, क्या करना है ड्रॉप? अजी हमें तो जे को ड्रॉप करना है, यानी कि डिलीट करना है बोले तो। ठीक है, याद रखो क्या करना है, डिलीट। तो आपने क्या कर दिया, डिलीट। तो इसके अंदर डिलीट हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया। सो जे हमने डिलीट किया तो था, ठीक है, हाँ जे इसमें दो थे क्या, हमने जे को डिलीट कर दिया था। ठीक है, ये हुआ नहीं क्योंकि आपको यहाँ पर <coughs> इन प्लेस ट्रू करना पड़ेगा आपकी एक्चुअल सीरीज में चेंज। ठीक है, तो अब हमारा शायद हो जाना चाहिए, राइट। चीज़ें थोड़ी लेट याद आती हैं बट ग्रेट याद आती है। <laughs> सॉर्टिंग की बात करोगे तो सॉर्टिंग के लिए हम यहाँ पर एक फंक्शन यूज़ करते हैं, अंडरस्कोर्स को सॉर्ट करके है। एक सेकेंड, हाँ, सॉर्ट वैल्यूज़। ये इसका पाइचार्म का सबसे बड़ा ये फ़ायदा है कि जब आप कोई फंक्शन भूल भी जाते हो ना तो ये आपको याद दिला देता है कि भाई ऐसे कर लो, ठीक है। तो आपने क्या किया, आ, अपनी series S S S dot sort values sort कर दी है ना, एक सेकेंड। तो आपने क्या कर दिया, सॉर्ट इस प्रकार से अपनी सॉर्ट कर दी, ठीक है। तो आपके पास ऐसे सॉर्टिंग ऑर्डर के अंदर आ जाएंगे, ठीक है। फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए तुम इसकी वैल्यू चेंज कर लो, जैसे मैं यहाँ ज़ीरो डाल देती हूँ तो ये छः फिर हमारा ऊपर ऊपर आ जाएगा, ठीक है। तो ये इस तरीके से आपकी चीज़ें हैं जो हुई। अब मान लीजिए मैं इसमें डिसेंडिंग ऑर्डर में करना चाहती हूँ, तो मैं क्या करती यहाँ पर असेंडिंग ट्रू करती, और अगर मैं इसको कॉल करती तो मेरे को ये असेंडिंग में, मतलब ये बाय डिफ़ॉल्ट ट्रू होता है, तो आपको क्या करने का बोले तो फॉल्स करने का, ठीक है, डिसेंडिंग के लिए। सो, याद रखिएगा फॉल्स करेंगे डिसेंडिंग के लिए, ठीक है। हो गया हो गया। अब इसमें एक और केस जान लेते हैं, कौन से वाला, नल वाला। तो अगर मान लो मैंने किसी में वैल्यू नन दे दी तो फिर मेरे को असेंडिंग डिसेंडिंग के तौर पर किस तरीके से ये नन वैल्यूज़ को रिप्रेजेंट करेगा। नन को इसने लास्ट में ले लिया है, हल्के में लिया है बोले तो, है ना, ठीक है। तो अगर मैं इसको एक बार मिटा देती हूँ और अगर अब करने की कोशिश करती हूँ तो अभी क्या होगा आपके पास में, देखिए आ, इसने जो नल वैल्यूज़ है उसको नीचे ही रखा है, मतलब नल को इग्नोर करते हुए कह लो कि बाकी सब आपके जो हैं एक तरीके से सॉर्ट हो रहे हैं, लेकिन null value is null value, ठीक है। तो नल का सॉर्टिंग से कोई लेना देना है ही नहीं है। वैसे यहाँ पर एक इंडेक्स फंक्शन भी आपने देखा था, तो इसमें इंडेक्सेस के तौर पर आपका सॉर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो वो कोई बड़ी तोप नहीं है। नेक्स्ट uh, आप कंपैरिजन कर रहे होंगे, तो कंपैरिजन जब आपने करना है तो ऑफ कोर्स यहाँ पर दो सीरीज़ होनी चाहिए, है ना, तभी तो कंपैरिजन कर पाओगे। <clears throat> Okay, सो अगर हमने, ये मेरी सीरीज़ वन है, ये मेरी सीरीज़ टू है, वन बड़ा है सीरीज़ टू से, ठीक है। तो जब हम इसको करेंगे तो यहाँ पर हमने ट्रू फॉल्स के तौर पर इसकी वैल्यूज़ ले ली। आ, अगर मान लीजिए मान लीजिए आ, मैं इसमें थर्टी डाल देती हूँ, ठीक है, इसमें सेवेंटी डाल देती हूँ, इसमें एटी नाइन डाल देती हूँ, तो अब अब देखिएगा किस तरीके से आपकी वैल्यूज़ आएंगी। तो जो बड़ी होगी वो ट्रू होगी, नहीं तो वो फॉल्स दे देगा, ठीक है। अब इसमें एक चीज़ है कि जब आप ऐसे ऑपरेशंस को परफॉर्म करेंगे तो जो इंडेक्सेस है वो सेम होने चाहिए। जैसे इसमें थर्टी और तीन, इनका इंडेक्स भी ए ए है, मान लो मैं यहाँ जेड दे देती हूँ, है ना, तो अब नहीं कंपैरिजन हो पाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इनकी जो इंडेक्सेस वैल्यूज़ है वो सेम ही देनी पड़ेगी, तब जा कर के कंपेयर होगा। और दूसरी चीज़ कि यहाँ कंपैरिजन के लिए हमारे पास जो क्वेश्चन आते हैं वो ऐसे आते हैं कि अगर मैंने मान लो सीरीज़ वन को ये देखा कि नौ से बड़ी कौन सी है, तो आपके पास में वो वो ट्रू आ जाएंगे जो नौ से बड़े हैं और नौ से छोटे वाले फॉल्स आ जाएंगे, ठीक है। तो अभी मैंने इस तरीके से कहा है कि जो नौ से बड़ा है, राइट। और अगर आपको फिल्टर आउट करनी है तो आप यहाँ पर क्या करते, याद है आपको, मैंने थोड़े दिन पहले ही बताया था। तो आपको क्या करना होगा, आप इस तरीके से लिखेंगे तो ये फिल्टर होकर के आपको मिल जाएंगे वो नंबर्स खाली जो कि नौ से बड़े हैं, ठीक है। तो ऐसे फिल्टर होकर के आपको डिस्प्ले हो जाएगा, राइट। तो ये मैंने कंपैरिजन सीरीज़ भी बता दिया और किसी एक पर्टिकुलर वैल्यू से भी बता दिया। लेकिन आप आप यहाँ पर ज़रूरी नहीं ग्रेटर देन, आप यहाँ डबल इक्वल्स टू ऑपरेटर भी यूज़ कर सकते थे, जो भी ऑपरेटर आप यूज़ करना चाहो, ठीक है। तो अगर मैंने यहाँ पर greater than is equals to लिखा है तो वो भी, जो भी आप ऑपरेटर अर्थमेटिकल यूज़ करना चाहो that you can use here, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि यही यूज़ करना है। अब हम कंपैरिजन के बाद फिल्टरिंग मैंने बता दिया है, फैचिंग वैल्यूज़ हो चुका है कि कोई भी वैल्यू कैसे फैच कर सकते हैं, एट्रीब्यूट्स और फंक्शंस को बता देते हैं, बट उससे पहले एक बार अर्थमेटिकल ऑपरेटर की बात चली थी तो फिर इनकी बात ही कर लेते हैं। तो यहाँ दो सीरीज़ आपके पास में है, तो मैं सीरीज़ वन को सीरीज़ टू के साथ में ऐसा इस प्रकार से अगर जोड़ूँ तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जो जो इंडेक्सेस सेम होंगे ये वो वो इंडेक्सेस की वैल्यूज़ आपके साथ में जुड़ेंगी, और जो वैल्यूज़ आपके इंडेक्सेस की मैच नहीं करती हुई होगी तो फिर ये उसमें दिक्कत करेगा, यानी कि आपको फॉल्स आंसर है जो बेसिकली नल आंसर है, नैन आंसर है कहने का मतलब है, वो आपको दे देगा, ठीक है। तो इसमें ए और ए यानी कि तीस और तीन कितने हुए तैंतीस, है ना। फिर जे और जे यानी कि चार और चार कितने हुए आठ, सात और सत्तर कितने हुए सत्तर, है ना। और फिर ओ और ओ देखो एटी नाइन और एट, ठीक है। तो इस तरीके से आपका जुड़ता जाएगा, नल will be नल, है ना, ठीक है। अगर मान लीजिए मैं इसमें एक को नल डाल देती हूँ तो ये नल आएगा, क्योंकि नल तो जुड़ेगा ही किसके साथ में, देखो ए किसके साथ जुड़ेगा, नल, ठीक है। फिर आपका चार और चार आठ हो गया। अब ये चीज़ तो मैंने खैर आपको समझानी थी ही थी, लेकिन ये भी चीज़ आपको बतानी है कि जैसे मैंने यहाँ पर जेड कर दिया, अब एक मतलब ये क्या करेगा, सेम सेम इंडेक्स वाले हैं ना उनके साथ में अर्थमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म करेगा, ठीक है। आप इसमें प्लस कर दो, माइनस कर दो, मल्टीप्लिकेशन कर दो, कोई भी अर्थमेटिकल ऑपरेटर कर दो। प्लस हम इसलिए करें क्योंकि हम ज़्यादा फैमिलियर होते हैं ना प्लस के साथ में, एक समझ में आ गया तो बाकी सारे भी आ ही जाएंगे। तो अगर मैंने मान लीजिए यहाँ z यहाँ a कर दिया तो अब ये मिसिंग डेटा है ना, तो इसको नल से रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। तो a की जगह पर आपके पास में नैन आ जाएगा और z की जगह आपके पास में नैन आ जाएगा, ठीक है। तो ये सेम इंडेक्स जहां पर भी होंगे ना वो आपस में जुड़ेंगे, बाकी उसके अलावा जो भी कुछ बचेगा वो सारा नल हो जाएगा। ये Z वाला भी नल, A वाला भी नल, J और J जुड़ेंगे, P और P के बीच अर्थमेटिकल होगा, O और O के बीच में, R और R के बीच में, ठीक है। लेकिन अगर ये मिस हो गया हमारा एक भी इसके अंदर से, जैसे ये Z है ये A है, है ही नहीं है, है ना, तो फिर क्या ही होगा, ठीक है। हाँ, आगे पीछे ज़रूर चीज़ें हो सकती हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर कह लूँ P है और यहाँ पर J है, तो कोई कोई दिक्कत नहीं है, तो कोई दिक्कत नहीं है अगर आप इसको रन करोगे। आ, जो प्लस होना है वो इंडेक्स ही होंगे आपस में प्लस, ठीक है। जैसे कि <clears throat> अब देखो Z किसके साथ जुड़े है ही नहीं है, तो नैन आ गया। फिर उसके बाद में J है ना आपके पास में, तो J में कितना है, पहले वाले में देखो J आ, ये चार है और फिर ये सात है, सात और चार कितने होंगे ग्यारह, है ना। फिर आपके पास में P देखो कितना है, ये चार है, और फिर P कितना आपके पास में, ये सत्तर है, है ना। हाँ, P आपके पास में यहाँ नहीं है, P फिर वो इन आएगा कहाँ पर, नीचे। कितना हो गया सत्तर और चार चौहत्तर, ठीक है। तो ये इस तरीके से आपकी वैल्यूज़ आएंगी कुछ जब ऐड हो रही होंगी। और आपके इंडेक्सेस भी देखो कैसे आ रहे हैं, ये असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट होकर के ऑटोमेटिकली आ रहे हैं, तभी तो सत्तर और ये नीचे नीचे आपका चला गया, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको सिर्फ रिवाइज़ कराई जानी है। I hope ये चीज़ अभी मैं आपको समराइज़ करा दूँ। जब भी आप दो सीरीज़ के बीच में कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, ये सीरीज़ वन है, ये सीरीज़ टू है, चाहे आप इसमें प्लस कराओ, मल्टीप्लाई कराओ, डिवाइड कराओ, फ्लोर डिवीज़न कराओ, आप मॉड्यूलस कराओ, आप <clears throat> ये एक्सपोनेंट कराओ, कोई भी ऑपरेशन जब आप प्रॉपर परफॉर्म करोगे तो इसके इंडेक्स और इसके इंडेक्स जहाँ पर सेम है वही वैल्यूज़ आपस में जो है कह लो कि वही वैल्यूज़ जो है ना आपस में क्या होंगी, अर्थमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म करा रही होंगी। मतलब इधर थ्री है, इधर थ्री है, तो ये थ्री और थ्री, मतलब ये ए नंबर इंडेक्स पर है, ये भी ए पर है, तब ये जाकर के प्लस माइनस है जो कर रहे होंगे। अगर इसका जेड है तो ये नल आ जाएगा, नैन वैल्यूज वहां पर आ जाएगी। इंडेक्स सेम होने चाहिए, ठीक है। तो इस सीरीज के इंडेक्स सेम, इसके सेम, तो सेम सेम इंडेक्स आपस में अर्थमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म कराएंगे। अगर मान लीजिए हम यहाँ पर ये भी करते हैं कि जैसे प्लस है तो आप माइनस भी कर लो, आप डिवाइड कर लो, जो भी हो तो आपको समझ में आ जाएगा। ऑपरेटर ऐड फंक्शन की बात करोगे, ठीक है, तो ये भी वही काम करता है जो प्लस ऑपरेटर करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी वही आंसर आपका वैसे आएगा। मल्टीपल के लिए मल फंक्शन है M U L, divide divide के लिए डिव फंक्शन है, पावर के लिए पावर फंक्शन है, सम सब सब्ट्रैक्शन के लिए सब फंक्शन है, ठीक है। तो ऐसे आपको याद रह जाएगा। अब जैसे कि देखो इसमें नल वैल्यूज़ आपकी आ रही है ना, जेड वाली और ए वाली, तो इसमें आप क्या कर सकते हो, आप एक एट्रीब्यूट यूज़ कर सकते हो जिसका नाम है Fill value, fill value ही है ना, हाँ, फिल अंडरस्कोर वैल्यू। जैसे मैंने इसमें फिल अंडरस्कोर वैल्यू में हंड्रेड डाल दिया, तो अब जहाँ पर डेटा मिसिंग है ना तो ये हंड्रेड के साथ में प्लस हो जाएगा। तो जैसे कि कहने का मतलब है ये z देखो एक सौ नब्बे आ रहा है ना, ये कैसे आ रहा है, ये ऐसे आ रहा है कि अभी देखो इसमें z वाला, ये वाला जो z है ये सौ के साथ में अब प्लस हुआ है, ठीक है। तो ये ये फंक्शन के अंदर हमारे पास में एक फिल वैल्यू नाम से एक एट्रीब्यूट आ जाएगा जो हमारी ये मदद कर दिया करेगा, ठीक है। अब अब जैसे ये के वाला होगा तो के हमारा एक सौ तीन आ रहा होगा, जहाँ पर भी आप इसको देखोगे तो के के अंदर कहाँ, के ही था ना उसका नाम, ए था के, नहीं ए था, तो ए के अंदर देखो एक सौ तीन आ रहा होगा, ठीक है। तो जो भी आप वैल्यू यहाँ पर दोगे, ठीक है, जैसे मैं आपकी बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए एक दे दूँ तो अब नाइन्टी वन और फोर, <clears throat> ठीक है, तो z के अंदर देखो नाइन्टी वन है और इधर फोर है, राइट। तो ये ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अर्थमेटिकल ऑपरेशन जब हम फंक्शंस के अंदर कर रहे हैं तब फिल ना वैल्यू नाम का एट्रीब्यूट यूज़ कर सकते हैं। वेक्टर ऑपरेशन आपको बता ही दिया, कौन सा सीरीज़ हमारी बड़ी है तीन से, सीरीज़ हमारी बड़ी है नौ से, सीरीज़ हमारी छोटी है नौ से, ठीक है, सीरीज़ हमारी greater than is equals to, तो ये वेक्टर ऑपरेशन हो गए। अब एट्रीब्यूट्स की बात कर लेते हैं। एट्रीब्यूट्स के लिए अगर आप देखोगे तो मैं अगर इंडेक्स करूँगी तो आपके पास में सारे इंडेक्स आ जाएंगे, ठीक है, आ, एक लिस्ट के तौर पर। अगर मैं यहाँ पर एनडिम करूँगी तो ये हमेशा एक आंसर देगा सीरीज़ के अंदर, ठीक है। अगर मैं शेप करूँगी तो ये मुझे ट्यूपल में आंसर देकर देगा, और शेप का मतलब है कि टोटल वैल्यूज़ कितनी है, ठीक है। और अगर मैं साइज़ दूंगी तो भी ये मुझे टोटल वैल्यूज़ देगा बट इंटीजर में देगा, ठीक है, तो आठ है, राइट। और अगर मैं डी टाइप या डी टाइप्स में से कुछ भी लिखूंगी, दोनों में से कुछ भी दे सकते हो, तो ये डेटा टाइप बताएगा आपकी सीरीज़ का क्या है, that is coming float, ठीक है। डेटा टाइप्स के बाद में अगर हमें एम्प्टी, ठीक है, तो एम्प्टी हमें ये बताएगा कि हमारी सीरीज़ खाली है। अगर खाली है पूरी तो ही हमें ट्रू आएगा, नहीं तो फॉल्स आएगा। अब मैं इसमें हैज़ नैन्स करूँगी तो हैज़ नैन हमारा एट्रीब्यूट तब काम आता है कि ये ये बताएगा कि हमारी सीरीज़ में कुछ एक भी वैल्यू क्या नल है कि नहीं। अगर एक भी नल हुई तो फिर ये ट्रू आंसर करेगा हमें, ठीक है। इसके अलावा देख लेते हैं, एंडिम हो गया, शेप शेप हो गया, वैल्यूज़ हो गया, नेम हो गया, डी टाइप हो गया, <clears throat> size हो गया, आइटम साइज़ नहीं बताया, आइटम साइज़ हाँ ठीक है। तो आपके पास में वैल्यूज़ डॉट आइटम साइज़, ठीक है, तो ये आपको आठ आंसर बताएगा कि कितने बाइट जो है आपके पास में साइज़ है जो घेरा हुआ है। ठीक है, तो ये हमें आंसर एट दे रहा है, राइट। उसके बाद में हमारे पास में और कोई फंक्शन है नहीं, एट्रीब्यूट है नहीं, तो हम यहाँ पर सीरीज़ अगर लेंथ को कैलकुलेट करना चाहें तो ये भी हमें आठ ही आंसर देगा, क्योंकि आठ वैल्यूज़ हैं इसके अंदर बेसिकली आपके पास में, है ना। ठीक है, आ, ये वाली चीज़ हुई। अब अगर आप सीरीज़ वन डॉट हेड करते हैं तो ये क्या कर रहा था, शुरू की पांच वैल्यूज़ आपको ला करके दे रहा था, है ना। और अगर आपने इसमें कोई एक नंबर दे दिया तो ये शुरू की दो वैल्यूज़ आपको फैच करके ला करके देगा, है ना। वैसे ही आपके पास में कौन सा फंक्शन था, टेल फंक्शन था, तो ये टेल फंक्शन इस तरीके से काम करेगा कि लास्ट की वैल्यूज़ ला करके देगा, और अगर कुछ नहीं दिया है तो ये सारी वैल्यूज़ फैच करके ला करके देगा, शुरू की, लास्ट की सॉरी, है ना। ठीक है, ओके, मतलब सा, आ, सारी नहीं सॉरी पांच वैल्यूज़। ठीक है, ओके, मैं दोबारा से बता दूं, हेड क्या करके देगा, अगर ऐसे में पांच वैल्यू स्टार्टिंग की, टेल क्या करके देगा, पांच वैल्यू लास्ट की, ये स्टार्टिंग की। ठीक है, और अगर आपने हेड दिया है दो तो ये शुरू की दो, अगर आपने टेल दिया है दो तो ये लास्ट की दो। अगर इसमें दो भी वैल्यू नहीं है, जितनी है उतनी ला करके देगा। ठीक है, तो मैंने आपको थर्टी मिनट में ये सारी चीज़ें करा दी होंगी। अब मुझे टाइम कैलकुलेट करना पड़ेगा कि कितना हुआ। मैंने आपका ये रिवीजन बहुत अच्छे तरीके से करा दिया। ठीक है, डिटेल में चीज़ें ऑलरेडी मैंने अपलोड पहले ही कर दी थी, तो आप डिटेल में चीज़ें वहाँ से जान सकते हो। यहाँ आपका थर्टी मिनट रिवीजन हो चुका है, फाइव मिनट सीरीज़ भी चल रही है, थर्टी मिनट भी चल रही है, और क्या चाहिए, है ना। ठीक है, तो चलिए फिर चैनल को सब्सक्राइब है जो आप ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.